ये ये समाजवादी पॉलिटिक्स ये कहीं भारत के रूट में है क्या? ये तो जर्मन पॉलिटिक्स है। समाजवादियों का शुरू में क्या विचारधारा रहता है? सर्वे भवन्तु सुखिना, और बाद में मैं और मेरा परिवार ही केवल सुखी है।
हम्म। हम्म।
क्या अपने परिवार से निकलेंगे?
हम्म।
क्या माननीय जो दिवंगत है मुलायम सिंह यादव जी, अखिलेश यादव से बाहर निकले, अपने भाई को बाहर का रास्ता दिखा दिए?
हम्म। बिल्कुल।
क्या माननीय लालू जी तेजस्वी यादव से बाहर निकले? क्या उनके पास और कोई यादव का नेता नहीं है? मैं तो कहता हूं कि जितने लोग भी हैं ना, माननीय मुख्यमंत्री जी से बच के रहेंगे तेईस को, क्योंकि ऐन मौका पे ना ये खाने का प्लेट तक खींच लेते हैं। ये कब किसका निवाला खींच लेंगे कोई नहीं जानता।
नहीं नहीं, वो तो हम्म।
अभी मीटिंग पटना में हो रहा है ना, बाद में दिखेगा तमिलनाडु में होगा, बाद में बंगाल में होगा, बाद में लखनऊ में होगा, दिल्ली में होगा।
हम्म।
और आपको लगता है कि राहुल जी जो दाढ़ी बढ़ा के चल रहे हैं वो इनको किसी को दे देंगे कि लोग प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठा देंगे इनको?
तेईस जून को बिहार में विपक्षी एकता होने जा रही है, कई मुख्यमंत्री इसमें सम्मिलित होंगे, राहुल गांधी के आने के भी खबरें हैं और अब एम के स्टालिन को मनाने नीतीश कुमार तमिलनाडु जा रहे हैं ताकि वो भी जो तमिलनाडु के सीएम है वो भी विपक्षी एकता में सम्मिलित हो सके। Kanhaiya Singh हमारे साथ मौजूद हैं इस वीडियो में, बीजेपी के नेता हैं, पूर्व में जदयू में भी रह चुके हैं, शिक्षा प्रकोष्ठ हैं, किताबें आप देख रहे होंगे, आप समझ सकते हैं कि एक शिक्षाविद हैं, कई बच्चों का भविष्य इन्होंने संवारा है और अब राजनीति कर रहे हैं। मूलतः भोजपुर के रहने वाले हैं, आरा के। हम इनसे चर्चा करेंगे इसी विपक्षी एकता पर, बीजेपी की रणनीति पर और 2024 लोकसभा को लेकर। कन्हैया जी, बीजेपी में तो आप आ चुके हैं, हमारी बातचीत आपसे हुई, विपक्षी एकता कर रहे हैं नीतीश कुमार। गुणा गणित जो बैठाया गया कि 38% वोट बीजेपी को आता है, जो रेस्ट 62% वोट है वो अगर एक कर लिया जाए तो बीजेपी को 100 सीटों में समेट देंगे। ये हमारे मुखिया नीतीश कुमार हैं, उनका कहना है।
नहीं, मुझे नहीं पता है कि ये किस गणित की बात कर रहे हैं कि अड़तीस प्रतिशत और बासठ प्रतिशत।
हम्म,
देखिए, सबसे पहले बात तो ये है कि ये विपक्षी एकता बनेगा कैसे और किसके खिलाफ?
हम्म, हम्म,
आप मुझे बताइए, क्या बंगाल में कम्युनिस्ट और ममता बनर्जी एक हो पाएंगी? क्या राजस्थान में केजरीवाल जी और कांग्रेस एक हो पाएगी?
जी।
क्या दिल्ली में हो पाएगी? क्या मध्य प्रदेश में हो पाएगी? देखिए, शुरू में माननीय मुख्यमंत्री जी निकले जेडीयू के कि भाई जेडीयू के साथ आप लोग साथ आइए।
हम्म, हम्म,
अब आप सुन रहे होंगे अखिलेश जी क्या कर रहे हैं कि सपा के साथ आप लोग आइए, हम लोग बीजेपी को रोकेंगे।
हम्म, जी।
देखिए, हर यहाँ पे जो बैठे हुए नेता ना, सब सब अहम में जुड़े हुए हैं। मैं, ये मैं से निकलने वाले नहीं है, सबको प्रधानमंत्री की कुर्सी दिख रहा है।
हम्म, हम्म,
लेकिन आप जान लीजिए, ये जो सो कॉल्ड समाजवादी नेता जो लोग हैं, जो कह रहे कि हम समाजवादी विचारधारा के पुरजोर हम लोग हैं, एक बात बताइए मुझे, आप बताइए कि ये ये समाजवादी पॉलिटिक्स ये कहीं भारत के रूट में है क्या?
हम्म।
ये तो जर्मन पॉलिटिक्स है।
जी।
आप मुझे बताइए कि समाजवादियों का शुरू में क्या विचारधारा रहता है? सर्वे भवन्तु सुखिना, और बाद में मैं और मेरा परिवार ही केवल सुखी हो।
हम्म। हम्म।
क्या अपने परिवार से निकलेंगे?
हम्म।
क्या माननीय जो दिवंगत हैं मुलायम सिंह यादव जी, अखिलेश यादव से बाहर निकले, अपने भाई को बाहर का रास्ता दिखा दिए?
हम्म। बिल्कुल।
क्या माननीय लालू जी तेजस्वी यादव से बाहर निकले? क्या उनके पास और कोई यादव का नेता नहीं है? क्या ममता बनर्जी किसी दूसरे को कुर्सी पर बैठाएंगी? ऐसा नहीं होने वाला है। ये समाजवादी सिर्फ अपना और अपने परिवार की रक्षा करने के लिए ये सब एक जगह आने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश कर रहे हैं, ऐसा होगा नहीं।
लेकिन एक सवाल है, सवाल है कन्हैया जी, नीतीश कुमार परिवारवाद से बचे हुए हैं, करप्शन से बचे हुए हैं। जे जो आरोप वो राहुल गांधी पर लगाते हैं कि राहुल गांधी परिवारवाद में है, राहुल गांधी करप्ट हैं, नरेंद्र मोदी जो लगाते हैं राहुल गांधी पर, वो सभी दोषों से नीतीश कुमार मुक्त हैं अभी तक।
नहीं, कैसे मुक्त हैं? आज उसी पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं जो परिवारवाद से जुड़ा हुआ है। अब लोकसभा का चुनाव होने वाला है, देखिएगा कि परिवार के कितने टिकट मिलेगा।
हम्म।
परिवारवाद से तो माननीय मुख्यमंत्री जी खुद निकले हुए हैं, लेकिन वो किसमें पेनिट्रेट किए हुए हैं? राजद के साथ, जो सिर्फ परिवार की राजनीति करता है और उनको परिवार को ही बचाना है।
हम्म।
ये सब एक जगह आ ही नहीं सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग विचारधारा के ये लोग हैं।
हम्म।
और मैं तो कहता हूं कि जितने लोग भी हैं ना, माननीय मुख्यमंत्री जी से बच के रहेंगे तेईस को, क्योंकि ऐन मौका पे ना ये खाने का प्लेट तक खींच लेते हैं।
नहीं नहीं, वो तो
ये कब किसका निवाला खींच लेंगे कोई नहीं जानता है।
हम्म। नहीं, नरेंद्र मोदी से तो जो नीतीश कुमार का एक कह सकते हैं कोल्ड वॉर, शीत युद्ध जो है वो तो शुरू से देखे हम लोगों ने। लेकिन अब नीतीश कुमार कह रहे हैं कि लड़ाई जो होगा लोकसभा में वो वन टू वन होगा। मतलब मान लीजिए कि कोई एक लोकसभा ले लीजिए, आप आरा से हैं, आरा ही लोकसभा ले लीजिए, तो आरा लोकसभा में एनडीए वर्सेस पूरा विपक्ष, कोई वोट कटवा नहीं होगा और वैसे ही स्थिति में बीजेपी कमजोर हो जाएगी।
कैसे कमजोर हो जाएगी? आप बताइए, जो आज यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने जो कार्य किए हैं, मैं ज्यादा की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ बात कर रहा हूं कि आज उठा लीजिए सेंट्रल यूनिवर्सिटीज चौदह के पहले और चौदह के बाद, आईआईटी कॉलेज चौदह के पहले नंबर, चौदह के बाद, एम्स चौदह के पहले, चौदह के बाद, आप इन्हीं की केवल तुलनात्मक बात कर लीजिए तो क्या आईआईटी कॉलेज वो अड़तीस प्रतिशत के लिए बनवा है?
हम्म।
क्या बासठ प्रतिशत के लिए नहीं बना है?
एम्स क्या उन्होंने अड़तीस प्रतिशत के लिए बनाया, बासठ प्रतिशत के लिए नहीं बनाया है? ये गलतफहमी में है। और आप जान लीजिए, भारत विकास के पथ पे अग्रसर हो चुका है। आज भारत को अंतर्राष्ट्रीय पटल पे कई देश झुक के नमन करते हैं और ये लोग सोचते हैं कि आज भारत क्यों अपने बल पे आगे बढ़ा है। और रियल में भारत विकास की एक नई गाथा लिखेगा सिर्फ थ्री फैक्टर से। वो फैक्टर हैं यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, दूसरा फैक्टर भी श्री नरेंद्र मोदी जी और तीसरा फैक्टर भी श्री नरेंद्र मोदी जी ही होंगे, कोई नहीं है। क्योंकि भारत की जनता, बिहार की जनता किसको वोट डालेगी, क्यों महागठबंधन को देगी? क्या माननीय मुख्यमंत्री जी जो 2005 में लेकर चले थे, रोटी कपड़ा मकान शिक्षा चिकित्सा सुरक्षा न्याय और रोजगार, क्या इन्होंने दिया? आज देखिए उड़ीसा हमसे नीचे था, आज कहाँ है? आज माननीय मुख्यमंत्री जी बिहार के लिए क्या किए हैं उनको बताना पड़ेगा। ये नहीं कि हमने बहुत कार्य किए। कौन से कार्य किए हैं? ये फ्लाईओवर बना देने से कोई कार्य है क्या? क्या रोजगार बच्चों को मिला यहाँ पे, युवाओं को? आज भी साढ़े चार करोड़ से ज्यादा हमारे लोग पलायन हो चुके हैं, उनकी घर वापसी कब होगी बिहार में? बिहार में कौन से इंडस्ट्रीज आ गए मुझे बताइए। एक कोचिंग इंडस्ट्री छोड़ दीजिए जिसकी स्थापना हम लोग ने किया, वो परसेप्शन बदला, लोग आए, अदरवाइज यहाँ क्या है मुझे बताइए। स्कूल की स्थिति क्या है आप जाके देखिए, यूनिवर्सिटीज की स्थिति क्या है आप जाके देखिए, पढ़ाई नहीं होता है। यहाँ के इंजीनियरिंग कॉलेजों के हाल देखिए, बच्चा बाहर प्राइवेट कॉलेज में पढ़ेगा लेकिन यहाँ के इंजीनियरिंग कॉलेज में नहीं पढ़ेगा। पॉलिटेक्निक कॉलेज की जाके आप देखिए। तो किस मापदंड पे बताइए कि माननीय मुख्यमंत्री जी सफल है ताकि ये भारत देश जैसे देश का नेतृत्व करेंगे।
आपने जो तीन फैक्टर बताया मुझे याद है अभी, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी, इसी का विरोध ललन सिंह हर मंच से करते हैं। कहते हैं कि अधिनायकवाद नहीं चलेगा, व्यक्तिवाद नहीं चलेगा, और बीजेपी पूरी पार्टी जो है वो एक व्यक्ति का बस आ, कह सकते हैं चरण वंदन कर रही है, मतलब ओवर प्रेज हो रहे हैं वो नरेंद्र मोदी है।
एक बात बताइए, तो जेडीयू किसका चरण बंदन कर रहा है? जेडीयू एक, एक से लेकर दस तक सिर्फ नीतीश कुमार, किसी को कुछ समझते हैं क्या? और आप ललन सिंह की बात करते हैं, दलित महादलित व्यक्ति के पार्टी को हड़पना चाहते हैं, कहते हैं कि छोटी दुकान है। जिस व्यक्ति की जो सोच है वो मॉल, बिजनेस और दुकान से बाहर निकाले तो बताइए, आदरणीय मांझी जी की पार्टी को छोटी दुकान बोल रहे हैं और ये स्वर्ण हो गए तो इनकी दुकान बड़ी है। ये चरण बंधन करना छोड़ दे नीतीश कुमार को, इनको देखिए मार के भगा देते हैं कि नहीं, इनको भगा देते हैं कि नहीं वहां से।
ये खुद ही चरण बंधन करते हैं और इनके कई नेता बोल चुके हैं कि हम लोग तो कृपा से हैं, यहाँ तो सब चीज नीतीश कुमार है। बीजेपी पार्टी एक बहुत ही अनुशासित पार्टी है। इस पार्टी के जो लीडर हैं वो हमारे आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी हैं और जितने भी हम लोग कार्यकर्ता हैं वो इन पर विश्वास करते हैं और इन्हीं के लिए आगे सारे कार्यकर्ता देखिए जा खून पसीना एक करके फिर से जो 2024 में जो शपथ लेंगे वह आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ही लेंगे। इनमें से कोई नहीं है उस काबिल।
चलिए एक अंतिम सवाल है Kanhaiya Singh जी, अंतिम सवाल यही है कि विपक्षी एकता तो हो रही है, अभी तक नीतीश कुमार शायद सफल भी दिख रहे हैं कहिए तो एक तरह से, चूंकि बारह को तो कैंसिल होगा तो लगा कि खत्म ही हो गया पूरा मामला, लेकिन फिर तेईस को चला गया। कितना आपको लग रहा है, चूंकि बीजेपी को एक अंदर से डर भी तो हो ही रहा होगा कि सारे अगर एक हो गए तो कहीं हमारा जो समीकरण है वो गड़बड़ मत हो जाए, चूंकि जाति को अगर देखिए तो एक महागठबंधन मजबूत है, इस बात को मानिए, डर है बीजेपी को इस बात को लेकर?
नहीं नहीं, कहाँ का डर, अभी भी कहाँ सफल। हम तो न्यूज़ देख रहे थे कि 20 तारीख को फिर जा रहे हैं तमिलनाडु मनाने, अभी तो कहाँ कहाँ जाएंगे देखिएगा।
हम्म। हम्म।
अभी मीटिंग पटना में हो रहा है ना, बाद में देखिएगा तमिलनाडु में होगा, बाद में बंगाल में होगा, बाद में लखनऊ में होगा, दिल्ली में होगा।
हम्म। हम्म।
और आपको लगता है कि राहुल जी जो दाढ़ी बढ़ा के चल रहे हैं वो इनको किसी को दे देंगे कि लोग प्रधानमंत्री की कुर्सी पे बैठा देंगे इनको?
हम्म।
आपको लगता है ऐसा कभी नहीं होगा। और भारत के लोग, आदरणीय नरेंद्र मोदी मोदी जी ने इस भारत देश में शौचालय से लेकर सोच तक बदल डाली, तो लोग का सोच बदल चुका है।
हम्म।
मन मस्तिष्क पे सिर्फ और सिर्फ आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ही हैं, उन्हीं का अमिट छाप है। और देखिएगा फिर दो, दो हज़ार चौबीस में फिर से यही बनेंगे।
यही बनेंगे। तो देखिए ये एक नेता तो है ही, साथ में एक शिक्षक है, और शिक्षक यही कह रहे हैं कि 2024 में फिर से नरेंद्र मोदी का ही डंका बजेगा। हालांकि दो तेईस अगस्त को एक बड़ी मीटिंग पटना में रखी गई है, खुद नीतीश कुमार के आवास पर कई राज्यों के मुख्यमंत्री आएंगे, राहुल गांधी भी उपस्थित रहेंगे और वो ऐतिहासिक पल होगा। इसके बाद ये तय हो पाएगा कि क्या सच में 2024 में बीजेपी के खिलाफ तमाम जो विपक्षी दल हैं वो एक हो पाते हैं या नहीं हो पाते हैं। हम फिर जुड़ेंगे Kanhaiya Singh जी के साथ, तब तक आप बने रहिए The Bihar Top के साथ। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।